में सरकारी विभाग में बहुत से काम होते हैं, चाहे वो बैंक में हो, चाहे वो इंश्योरेंस सेक्टर में हो, चाहे पोस्ट ऑफिस में हो, कहीं पे भी हो। लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो काफ़ी टाइम से अटके रहते हैं। जैसे बैंक में अगर अकाउंट खुलवाना है तो शेड्यूल टाइम से ज़्यादा लग रहा है अकाउंट खुलवाने में, तो ऐसे में हम जब बैंक में कंप्लेंट करते हैं या बैंक के हेडक्वार्टर्स में कंप्लेंट करते हैं तो कोई सुनवाई नहीं होती है। तो उसी के लिए गवर्नमेंट ने एक पोर्टल बनाया है, पीजी पोर्टल, जिसका नाम है, पीजी की फुल फॉर्म है Public Grievances. तो आप यहाँ पे जाके शिकायत करवा सकते हैं अपनी। तो आइए थोड़ा और जानते हैं पीजी पोर्टल के बारे में। आपको पीजी पोर्टल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से लिंक को ओपन कर सकते हैं। लिंक को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा। इस पोर्टल में आप पोस्ट ऑफिस के रिगार्डिंग, डॉट के regarding, banking, insurance, school education, road transport, बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ जिसके बारे में आप कंप्लेंट कर सकते हैं अगर आपकी उस जगह पे कंप्लेंट नहीं होती है तो। ये डायरेक्टली मिनिस्ट्री से कनेक्ट है और मिनिस्ट्री इसको देखती है। अब इसको ऑपरेट कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करके कुछ ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अगर आप नए हो, इस पोर्टल में नए आए हो, तो click here to sign up पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे अपनी सारी डिटेल भर दीजिए, नाम, आपका एड्रेस, जेंडर, कहाँ रहते हैं आप, pin code, mobile number, email address, सारी डिटेल डालने के बाद सिक्योरिटी कोड में ये अल्फ़ाबेट डाल दीजिए, ये कैप्चा आप डाल दीजिए सिक्योरिटी कोड में। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, सबमिट करते ही आपके मेल आईडी पे और फ़ोन नंबर पे ओटीपी आएगा, आप ओटीपी डाल दीजिएगा और आप रजिस्टर हो जाएंगे। जब आप रजिस्टर कर लें अपने आप को तो आपने फिर साइन इन करना है, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर की जगह आपको आपका मोबाइल नंबर लिखना है, पासवर्ड में पासवर्ड और सिक्योरिटी कोड में जो नीचे कैप्चा दे रखा है ये लिख के लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद कुछ ये पेज आपके सामने ओपन होगा। अभी आप नए यूज़र हैं, आपने नया रजिस्टर किया है, तो आपका टोटल grievances में जीरो लिखा आएगा, नंबर ऑफ grievances पेंडिंग में जीरो आएगा, नंबर ऑफ grievances क्लोज में जीरो आएगा। जब आप अपनी कंप्लेंट फाइल करेंगे तो कितनी आपने कंप्लेंट फाइल करी है वो यहाँ पे सारी डिटेल आपकी इधर लिखी हुई आएगी। आप कंप्लेंट फाइल कैसे करनी है, तो आपको लॉन्च Public Grievance में क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करते ही ये आपसे चार चीज़ें पूछता है। पहला, ये जो आप कंप्लेंट फाइल कर रहे हो ये आरटीआई के रिलेटेड नहीं होनी चाहिए, यानी कि राइट टू इन्फॉर्मेशन के रिलेटेड नहीं होनी चाहिए, कोर्ट के रिलेटेड नहीं होनी चाहिए, किसी भी धर्म के रिलेटेड नहीं होनी चाहिए और कोई सजेशन नहीं होना चाहिए। और लास्ट पॉइंट, आप अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आपकी सर्विस के रिगार्डिंग ये कोई कंप्लेंट नहीं होनी चाहिए। अगर ये पांच में से कोई भी कंप्लेंट नहीं है तो आप I agree पे क्लिक कर दीजिए और सबमिट पे क्लिक कर दीजिए।
अब कौन से डिपार्टमेंट की या कौन से विभाग की आपकी शिकायत है तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। बैंकिंग है, लेबर है, इनकम टैक्स है, पोस्ट है, टेलीकम्युनिकेशन है, जो भी विभाग की आपकी शिकायत है आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप स्टेट के रिगार्डिंग आपका शिकायत है तो आप यहाँ पे क्लिक करके आपके स्टेट का विभाग चूज कर लीजिए। तो अभी हम जैसे टेलीकम्युनिकेशन चेक करते हैं। टेलीकम्युनिकेशन को सिलेक्ट करने के बाद ये पेज आपके सामने ओपन होगा। अब कौन से कैटेगरी में आपकी कंप्लेंट आती है तो आपने वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे ब्रॉडबैंड रिलेटेड इशू है, पेंशन रिलेटेड इशू है, मोबाइल रिलेटेड इशू है, जो भी आपकी कंप्लेंट है जहाँ पे भी आती है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके चूज करना है। जैसे कहीं गाँव में सिग्नल नहीं है, टावर नहीं है, तो आप टावर रिलेटेड इशू सिलेक्ट कर सकते हैं। आगे ये आपसे पूछ रहा है कि टावर में भी कौन सी दिक्कत है आपको, तो आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है कि टावर सही से काम नहीं कर रहा है या टावर इंस्टॉल कराने के रिलेटेड इशू है, आपके साथ फ्रॉड हो गया है, तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे आपका राज्य या L S A office select करना है, जहाँ पे भी जो भी स्टेट है आपका, आपने वो सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद इस बॉक्स के अंदर आपको 2000 शब्दों के अंदर आपकी कंप्लेंट लिखनी है कि आपकी एग्जैक्टली क्या कंप्लेंट है। इस कंप्लेंट के जुड़े दस्तावेज आपको चूज फाइल पे जाके सिलेक्ट करने हैं। सिलेक्ट करते आप अटैच पे क्लिक कर दीजिएगा और नेक्स्ट करते ही आपकी कंप्लेंट जो है वो फाइल हो जाएगी। फाइल होने के बाद जब आप ग्रीवेंस डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे, ग्रीवेंस डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद आपने जो कंप्लेंट फाइल करी थी वो यहाँ पे आपको दिखाना शुरू कर देगा। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, कब कब आपने कंप्लेंट फाइल करी थी, क्या आपने लिखा था ग्रीवेंस डिस्क्रिप्शन में, यहाँ पे क्या स्टेटस है, सारी जानकारी आपको यहाँ पे दिखाना शुरू कर देगा। अब आपको आपकी कंप्लेंट का स्टेटस देखना है तो आप व्यू स्टेटस पे जाइए, यहाँ पे ग्रीवेंस स्टेटस पे क्लिक कर दीजिए और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर और सिक्योरिटी कोड, ये कैप्चा कोड आपने यहाँ पे डाल के सबमिट करना है और आपका स्टेटस आपके सामने आ जाएगा। तो ये था पीजी पोर्टल। ऐसे ही और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ rubrutech पर।